साथियों नमस्कार। आज तक आपने Israel की मिलिट्री, साइबर और टेक्निकल ताकत के बारे में ही सुना होगा। आज हम आपको Agriculture सेक्टर में Israel की तरक्की के बारे में बताएंगे। Israel की 60% ज़मीन रेगिस्तानी है, वहाँ पर पानी की बहुत कमी है, लेकिन उसके बावजूद खाद्यान्न सुरक्षा के मामले में Israel पूरे तरीके से आत्मनिर्भर है। और ना कि सिर्फ आत्मनिर्भर है बल्कि बड़ी मात्रा में फलों और सब्जियों का निर्यात भी करता है। कृषि के क्षेत्र में Israel की सफलता का सबसे बड़ा कारण है वहाँ के किसानों, सरकार, कृषि वैज्ञानिकों, रिसर्च इंस्टीट्यूटों और प्राइवेट कंपनियों के बीच अच्छा तालमेल। अगर आपको Israel के किसानों की तरक्की देखनी है तो आपको Israel और जॉर्डन के बॉर्डर पर जाना चाहिए। बॉर्डर के दोनों तरफ रेगिस्तान है। जॉर्डन का इलाका जहां पूरे तरीके से सुनसान है, दूसरी तरफ Israel के इलाके में Israel के किसान खेती करते हैं और उस इलाके को हरा भरा बना दिया है। जब 1948 में Israel की स्थापना हुई थी तो Israel के पहले प्रधानमंत्री डेविड बेन गुरियन ने कहा था, हर व्यक्ति को पानी की उपलब्धता और खाद्यान्न सुरक्षा Israel की पहली प्राथमिकताओं में शामिल है। Israel में जो पहला प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, उस प्रोजेक्ट के तहत नॉर्थ Israel में स्थित झील से इरिगेशन यानी सिंचाई के लिए पानी अन्य इलाकों में लेकर जाया गया था। Israel चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा है, इसीलिए शुरुआत से ही Israel ने खाद्यान्न सुरक्षा को अपनी पहली प्राथमिकताओं में रखा। Israel में दो तरीके से खेती की जाती है, किबुट्स और मोशाव। किबुट्स तरीके के तहत खेती में कम्युनिटी farming होती है, यानी 50 से अधिक किसान इकट्ठे होकर खेती करते हैं। उसमें एवरेज लैंड होल्डिंग 100 से 150 हेक्टेयर की होती है और उस तरीके के तहत की जाने वाली खेती में एक मजदूर और एक मैनेजर को बराबर के अधिकार होते हैं और दोनों को बराबर की सैलरी मिलती है। मोशाव तरीके के तहत की जाने वाली खेती में हर परिवार अपनी अलग-अलग खेती करता है और उसमें एवरेज लैंड होल्डिंग 3 से 5 हेक्टेयर की होती है। Agriculture सेक्टर में Israel की सफलता के 5 बड़े कारण हैं। पहला है, Israel में उन्नत किस्म के बीज विकसित किए जाते हैं। जो Israel की बेन गुरियन यूनिवर्सिटी है, उसके Agriculture डिपार्टमेंट द्वारा हर साल सब फसलों के उन्नत किस्म के बीज विकसित किए जाते हैं और वो बीज किसानों को दिए जाते हैं और किसान उन बीजों का इस्तेमाल कर अच्छे तरीके से खेती करते हैं। Israel में आज तक जीएम सीड्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। जीएम यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड। दूसरा बड़ा कारण है Israel का इरिगेशन सिस्टम। Israel में पानी की बहुत कमी है, इसीलिए वहाँ पर ड्रिप सिस्टम से इरिगेशन की जाती है। ड्रिप सिस्टम में 95% पानी का उपयोग होता है और मात्र 5% पानी वेस्ट होता है। वहीं दूसरी तरफ नॉर्मल तरीके से की जाने वाली इरिगेशन में मात्र 30% पानी का उपयोग हो पाता है और 70% पानी वेस्ट हो जाता है। तीसरा बड़ा कारण है, Israel में न सिर्फ फसलों के ऊपर ध्यान दिया जाता है बल्कि उनकी हार्वेस्टिंग, पैकेजिंग, मार्केटिंग और स्टोरेज के ऊपर भी ध्यान दिया जाता है।
Israel द्वारा एक ऐसी टेक्नोलॉजी विकसित की गई है जिस टेक्नोलॉजी के तहत फलों और सब्जियों को तीन महीने तक स्टोर करके रखा जा सकता है और उन तीन महीनों के दौरान उन फलों और सब्जियों की ताजगी बरकरार रहती है। इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर Israel के किसान अपने उत्पाद उस समय बेचते हैं जब उनको सबसे अधिक मूल्य मार्केट में मिलता है। इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर Israel के किसान अपने उत्पाद आसानी से Europe के मार्केटों में भेज पाते हैं। चौथा बड़ा कारण है Israel द्वारा मित्र कीट और शत्रु कीट सिस्टम का इस्तेमाल किया जाना। खेती में मित्र कीट भी होते हैं जो किसानों की मदद करते हैं और शत्रु कीट भी होते हैं जो किसानों का नुकसान करते हैं। कृत्रिम तरीके से Israel में फसलों के अंदर मित्र कीटों की संख्या बढ़ाई जाती है, जिससे मित्र कीट ज़्यादा हो जाते हैं और वो शत्रु कीटों को खा जाते हैं और उससे किसानों की फसलें बच जाती हैं और किसी भी तरह के पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। और इस तरह Israel के कृषि उत्पादों में पेस्टिसाइड कंटेंट बहुत कम होता है। पांचवा बड़ा कारण है Israel द्वारा प्रिसीशन खेती का इस्तेमाल किया जाना। उसके तहत सैटेलाइट्स का इस्तेमाल किया जाता है और सैटेलाइट्स के जरिए ये पता लगाया जाता है कि किस पेड़ में बीमारी है और कौन सा पेड़ स्वस्थ है, कौन सी ज़मीन में पानी की कमी है, कौन सी ज़मीन में नाइट्रोजन की कमी है और कौन सी ज़मीन पूरे तरीके से सही है। उसके बाद उसी पेड़ को दवाई दी जाती है जो पेड़ बीमार होता है, उसी ज़मीन में नाइट्रोजन और पानी दिया जाता है जिस ज़मीन में नाइट्रोजन और पानी की कमी होती है। इस तरीके से वहाँ के रिसोर्सेज का बेस्ट तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। 2008 में भारत और Israel की सरकारों के बीच कृषि समझौतों पर हस्ताक्षर हुए थे। उसके तहत इंडो Israel Agriculture प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी और इस प्रोजेक्ट के तहत भारत के केंद्रीय कृषि मंत्रालय, राज्य सरकारों और Israel की इंटरनेशनल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन एजेंसी मशाओ ने मिलकर भारत के सभी राज्यों में 28 से अधिक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोले थे। उन सेंटर्स में भारत के किसानों को ट्रेनिंग दी जाती है और उस ट्रेनिंग के तहत सबसे पहले भारत के कृषि वैज्ञानिकों को Israel में लेकर जाया जाता है और वहां पर उनको ट्रेनिंग दी जाती है और उन्हें ट्रेनर बनाया जाता है। उसके बाद वो वहां से वापस आते हैं और सेंटर ऑफ एक्सीलेंसों में एक आम किसान को Israel के वैज्ञानिकों के साथ मिलकर ट्रेनिंग देते हैं और इन सेंटर ऑफ एक्सीलेंसों का फायदा हजारों लाखों किसानों ने उठाया है। सन 2018 में इन सेंटरों में एक लाख सैंतालीस हजार किसानों को ट्रेनिंग दी गई थी। सबसे जो सफल सेंटर हैं वो है हरियाणा का सेंटर, महाराष्ट्र का सेंटर, गुजरात का सेंटर और तमिलनाडु का सेंटर।
इसी तरीके के किसान हैं गुजरात के कल्पेश पटेल। इस किसान ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस से ट्रेनिंग ली और उसका फ़ायदा उठाया और बहुत अच्छे तरीके से खेती की। जहाँ पहले उनकी 25 बीघे में आमदनी मात्र 4 से 5 लाख की होती थी, अब 15 से 16 लाख की होती है। 2018 में जब Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू भारत के दौरे पर आए थे तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने गुजरात में उस किसान कल्पेश पटेल के खेतों का दौरा भी किया था। भारत में मशाओ के हेड डैन अलूफ कहते हैं कि वो किसानों को ट्रेनिंग एसी के कमरों में बैठकर नहीं देते हैं, बल्कि सुबह छः बजे खेतों में पहुंचते हैं और किसानों के साथ देर शाम तक खेती करते हैं और उनको ट्रेनिंग देते हैं। डैन अलूफ कहते हैं कि अगर किसानों को सफल होना है तो उनको खेती भी करनी आनी चाहिए, उनको अपने सामान की मार्केटिंग, पैकेजिंग करनी भी आनी चाहिए, तभी वो किसान सफल हो सकता है। डैन अलूफ कहते हैं इसी तरीके से Israel के किसान खेती करते हैं। भारत में हजारों सालों से रासायनिक मुक्त खेती की जाती है और शुद्ध तरीके के उत्पाद पैदा किए जाते हैं। अगर भारत की इन हजारों सालों की परंपराओं, कृषि वैज्ञानिकों के अनुभवों को Israel की कृषि टेक्नोलॉजी के साथ अच्छे तरीके से मिलाया जाए तो भारत पूरे विश्व को रासायनिक मुक्त कृषि उत्पाद भेज सकता है और कृषि उत्पादों के मामले में भारत विश्व गुरु बन जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भारत कृषि के मामले में विश्व गुरु बनेगा तो भारत में गांवों की स्थिति सुधरेगी, किसानों की स्थिति सुधरेगी, उनके प्रोडक्ट्स का विदेशों में निर्यात हो सकेगा, उनको अपनी फसलों के अच्छे दाम मिलेंगे और उनकी आमदनी में वृद्धि होगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि Israel में किसानों को बहुत सम्मान की नज़र से देखा जाता है और ज़रूरत अब यह है कि भारत में भी पूरी जनता किसानों को बड़े ही सम्मान की नज़र से देखे। जनता को यह समझना चाहिए, जब कोरोना वायरस के कारण सभी कारखाने, सभी फैक्ट्रियां बंद हैं, तो उस समय किसान अपनी जान हथेली पे रख के किस तरीके से जनता का पेट भरने का काम करता है। तो किसानों को सम्मान की बहुत ज़रूरत है और हमारे यहाँ भी अब किसानों को सम्मान की दृष्टि से देखा जाना चाहिए, जिस तरीके से Israel में किसानों को सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है, क्योंकि किसान अन्नदाता होते हैं। दुनिया में ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं है जो अनाज का एक दाना भी बना पाए। सिर्फ वो किसान ही है जो मेहनत करता है, धरती माता का सीना चीर के फसलें उगाता है, एक दाने से सैकड़ों दाने बनाता है और उसके बाद पूरी जनता का पेट भरता है। तो साथियों, आज हमने आपको बताया कृषि क्षेत्र में भारत और Israel के सहयोग के बारे में और किस तरीके से कृषि क्षेत्र में Israel ने अद्भुत काम किए हैं और 60% जमीन रेगिस्तानी होने के बावजूद, पानी की भयंकर कमी होने के बावजूद किस तरीके से Israel खाद्यान्न सुरक्षा के मामले में आत्मनिर्भर है और दूसरे देशों में फलों और सब्जियों का निर्यात करता है।
अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपने हमें सुना उसके लिए धन्यवाद। नमस्कार।